इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि company जो रेजोल्यूशन लेता है वो कितने टाइप्स के होते हैं और कब ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन, इनफैक्ट ये भी जानेंगे कि ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन का मतलब क्या होता है। क्या एक शेयर पे एक वोट या नंबर ऑफ पीपल के हिसाब से वोटिंग, क्या है ये चीज़? चलिए डिटेल में समझते हैं। पहले ये जानते हैं कि company जब कोई डिसीजन लेता है तो वो रेजोल्यूशन लेता है, यानी जब company कोई डिसीजन लेता है तो एक मीटिंग बुलाता है और मीटिंग बुला के देखता है कि कितने लोग उस बात से एग्री करते हैं। सो ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन, कुछ कुछ मैटर क्या होता है कि लॉ में प्रिस्क्राइब्ड है कि अगर आप ये डिसीजन ले रहे हो तो कम से कम फिफ्टी परसेंट पीपल एग्री होने चाहिए उससे रिलेटेड मैटर के, उस मैटर से रिलेटेड। अगर सपोज बोर्ड मीटिंग है तो बोर्ड मीटिंग से रिलेटेड अगर कहा गया है कि वहाँ पर अप्रूवल चाहिए, ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन चाहिए वहाँ पर, तो इसका मतलब है कि बोर्ड मीटिंग में जितने लोग प्रेजेंट हैं उसमें एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा लोग एग्री कर जाए तो हम लोग बोलेंगे ये है ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन पास्ड हो गया। वहीं अगर सपोज बोर्ड मीटिंग है और मैटर चल रहा है कुछ ऐसा जहाँ पर स्पेशल रेजोल्यूशन की रिक्वायरमेंट है। अच्छा, ये भी मैं बता दूँ, बहुत लोगों को ये लगता है कि बोर्ड मीटिंग में सिर्फ ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन होते हैं। नहीं, बोर्ड मीटिंग में ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन भी होते हैं, स्पेशल रेजोल्यूशन भी होते हैं। स्पेशल रेजोल्यूशन क्या होता है? उसमें ये देखा जाता है कि एटलीस्ट सेवेंटी फाइव परसेंट vote मिले, यानी पीपल एग्री करे तो हम लोग मानेंगे कि ये मैटर पास कर दिया जाएगा, तो ये इसको बोलेंगे कि स्पेशल रेजोल्यूशन पास हो गया। तो लॉ में प्रिस्क्राइब्ड है कि किस किस मैटर पे ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन चाहिए, यानी फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा लोग एग्री हो जाए तो मान लिया जाएगा पास, और किस किस मैटर पे स्पेशल रेजोल्यूशन चाहिए, यानी एटलीस्ट सेवेंटी फाइव परसेंट लोग एग्री करें, यानी जो फेवर में है वो थ्री टाइम्स है कंपेयर टू जो लोग अगेंस्ट में है। सो ये होता है स्पेशल रेजोल्यूशन, ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन। एक और चीज़ होता है यूनानिमस रेजोल्यूशन। ये सिर्फ बोर्ड मीटिंग पे एप्लीकेबल होता है, यानी बोर्ड मीटिंग में जितने लोग प्रेजेंट हैं वो सब एग्री करेंगे तभी वो मैटर पास हुआ जाएगा, यानी तभी उस मैटर पे एक्शन किया जाएगा। अच्छा, कौन-कौन से है ये मैटर? ये लॉ में प्रिस्क्राइब्ड है। सो आई होप ये क्लियर है। ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन यानी फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा लोग एग्री करें, यानी सपोज दस, कोई टॉपिक है जिसमें दस लोग बोर्ड मीटिंग में दस लोग प्रेजेंट हैं, तो अगर छः लोग फेवर में वोट कर देते हैं तो माना जाएगा कि हाँ ये पॉइंट पास है, ये रेजोल्यूशन पास्ड हो गया, ये जो भी मैटर था वो कंसिडर किया जाएगा, उस हिसाब से एक्शन लिया जाएगा। बट अगर नहीं होता है तो फिर वो मैटर पे वो लोग एक्शन नहीं कर पाएंगे।
सपोज़ किसी का अपॉइंटमेंट है और उसमें चाहिए था ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन, और अगर मिल जाता उतना परसेंट वोट तो फिर वो आदमी अपॉइंटेड है, अपॉइंटेड है, और अगर नहीं मिलता है तो वो अपॉइंट नहीं हो पाएगा। तो ये है बेसिक रेजोल्यूशन क्या होता है, मैंने आपको बता दिया। स्पेशल रेजोल्यूशन बता दिया कि एटलीस्ट 75% वोट फेवर में होंगे तो माने जाएंगे, यानी जितने लोग प्रेजेंट हैं उसके नंबर ऑफ़ पीपल पे, ये नंबर ऑफ़ पीपल जितने लोग, सपोज टेन लोग हैं तो एटलीस्ट सेवेंटी फाइव परसेंट लोग अगर एग्री कर जाते हैं उस मैटर पे तो माना जाएगा स्पेशल रेजोल्यूशन पास्ड है। दस लोग हैं, अगर सपोज आठ लोग एग्री कर गए तो मान लिया जाएगा हाँ ये मैटर पास है। यूनानिमस मैंने आपको बता दिया, यूनानिमस यानी जितने बोर्ड मीटिंग में जितने लोग प्रेजेंट हैं वो सब एग्री कर जाए तो माना जाएगा यूनानिमस रेजोल्यूशन पास्ड हो गया। अच्छा, मोशन क्या होता है फ्रेंड? जब भी कोई टॉपिक, जब बोर्ड मीटिंग में कोई टॉपिक आता है तो वो लोग क्या बोलते हैं, उसको रेजोल्यूशन नहीं, उसको कहते हैं मोशन हमें पास करना है, ये मोशन हमें पास करना है। तो वंस ये पास हो जाए तो वो रेजोल्यूशन बन जाता है कि हाँ हम लोग ने ये रेजोल्यूशन लिया है। तो ये चीज़ होता है मोशन। अब बात करते हैं ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन किस किस टॉपिक पे लिया जाता है। फिर वैसे तो बहुत सारे टॉपिक होते हैं, पर जनरली जो एजीएम में कुछ मैटर होते हैं फिक्स, जिसे हम लोग ऑर्डिनरी बिजनेस कहते हैं, उस पे ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन से काम हो जाता है। जैसे डिविडेंड डिक्लेयर करना, किसी डायरेक्टर को अपॉइंट करना, अपॉइंटमेंट करना किसी ऑडिटर का, या अडॉप्ट करना, फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो है उसको कंसिडर करना। सो, ये सब मैटर पे क्या ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन से काम हो जाता है। यानी फिफ्टी परसेंट अगर एग्री कर, फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा एग्री कर जाते हैं लोग तो माना जाता है कि पास हो गया। एक चीज़ मैं और आपको बता दूं, मीटिंग से रिलेटेड company में किस किस तरह की मीटिंग होती है। एक होती है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की मीटिंग, एक होती है शेयर होल्डर की मीटिंग, कुछ होती है क्रेडिटर की मीटिंग, करेक्ट। सो ये जो मैंने आपको ordinary resolution, special resolution, unanimous resolution बताया, बोर्ड मीटिंग के लिए बताया। जनरल मीटिंग भी होती है company की, यानी मेंबर शेयर होल्डर्स जो है company के, वो लोगों की एक मीटिंग होती है, उसमें भी ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन और स्पेशल रेजोल्यूशन लिया जाता है। पर ध्यान रखिएगा, यूनानिमस रेजोल्यूशन वहाँ नहीं है। company act में कहीं नहीं लिखा कि शेयर होल्डर की मीटिंग में हमें इस टॉपिक पे यूनानिमस रेजोल्यूशन चाहिए, जितने शेयर होल्डर प्रेजेंट हैं सबको एग्री होना पड़ेगा तभी वो एक्शन लिया जाएगा, ऐसा कोई नहीं है, कहीं नहीं लिखा हुआ company एक्ट में। हाँ, पर बोर्ड मीटिंग के केस में ऐसा कुछ कुछ जगह प्रोविजन है, जानेंगे उसके बारे में आगे। स्पेशल रेजोल्यूशन जैसे कि मैंने आपको बताया, when board resolution require higher majority they fall under special category. यानी कोई भी बड़ा मैटर होता है तो उसमें ज़्यादा लोग एग्री करेंगे तभी वो मैटर company कर पाएगा।
Prior intimation should be given before convening board meeting with special resolution agenda. अगर आपको स्पेशल रेजोल्यूशन वाला कोई मैटर पे डील करना है तो प्रॉपर एजेंडा दे दीजिएगा पहले, company सब शेयर होल्डर्स को, मेंबर्स को दे देगी कि ये ये एजेंडा है। ऐसे नहीं कि आप आए मीटिंग में और तब बताया गया, जनरल मीटिंग में आप आए हो तब आपको बताया जा रहा है कि अच्छा ये भी मैटर है, इस पर हम लोग स्पेशल रेजोल्यूशन लेंगे, नहीं, ये अलाउड नहीं है। हाँ, पर अगर ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन वाला कोई केस हो तो कोई मामूली छोटा मोटा मैटर है, बात डिस्कशन जनरल मीटिंग में बात चल रहा, चल रहा था तो फिर वो मैटर अरोज हुआ तो फिर उस पर डिसाइड किया गया कि चलो इस पर रेजोल्यूशन लेके फाइनल इसको सॉर्ट आउट करते हैं, तो वो अलाउड है आपका। बट कोई अगर ऐसा मैटर है जहाँ पर स्पेशल रेजोल्यूशन लेने की ज़रूरत है तो आपको वो फिर वापस नेक्स्ट मीटिंग बुलाना पड़ेगा, क्योंकि लिए आपको एजेंडा देना पड़ेगा, पहले से इंटीमेट करके रखना पड़ेगा अपने शेयर होल्डर को कि ये मैटर है, इस पर स्पेशल रेजोल्यूशन लगा जाएगा। The company constitute predetermined, uh, predetermines the majority percentage being common to sit at 75% or higher. Critical matter that requires special resolution by boards are, तो जैसे कि स्पेशल रेजोल्यूशन किस किस मैटर पे हो सकता है, आर्टिकल को ऑल्टर करना है, ऑल्टर यानी चेंज करना है आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन का, company का जो आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन है उसमें कुछ चेंजेस करने हैं, या company का शेयर कैपिटल रिड्यूस करना है, या ऑब्जेक्ट क्लॉज में चेंजेस करना है, ये सब बड़ा बड़ा मैटर है। company का ऑब्जेक्ट ही चेंज कर दे रहे हो, company का शेयर कैपिटल रिड्यूस कर दे रहे हो, आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन उसमें चेंज कर रहे हो, article of association, M O A, ये सब company का बहुत इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट होता है। या फिर रजिस्टर्ड ऑफिस चेंज कर रहे हो company का, from one state to another, एक स्टेट से दूसरी स्टेट में लेकर चल जा रहे हो, तो ये बड़ा बड़ा मैटर है, तो इसके लिए कम से कम आपको स्पेशल रेजोल्यूशन लेना पड़ेगा। 75% लोग या उससे ज़्यादा लोग अगर एग्री करेंगे तब माना जाएगा वो मैटर पास है। सिर्फ यही लिमिटेड नहीं है फ्रेंड, और भी बहुत सारे मैटर है जहाँ पर स्पेशल रेजोल्यूशन लगता है, ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन लगता है। ये मैंने रफ में थोड़ा सा आपको बता दिया। अच्छा, यूनानिमस रेजोल्यूशन मैं वापस क्लियर कर दूँ। सपोज़ कि 10, अ, total number of director company में 10 है, मैंने आपको बताया unanimous resolution board of director की मीटिंग में अप्लाई होता है, शेयर होल्डर की मीटिंग में नहीं। पॉसिबल नहीं है शेयर होल्डर, सारे शेयर होल्डर को अप्रूव करना। हाँ, डायरेक्टर के केस में पॉसिबल है कि अगर 10 डायरेक्टर है 10 लोग अप्रूव करते हैं। तो जानते हैं कैसे एग्जाम्पल लेके कि सपोज़ एक company में 10 डायरेक्टर है टोटल, मीटिंग बुलाई गई और उसमें सिर्फ 8 डायरेक्टर प्रेजेंट हुए, 8। फिर क्या हुआ, 6 लोगों ने वोट किया फेवर में कि हाँ ये मैटर सही लग रहा है मेरे को, कोई एक मैटर था, और एक डायरेक्टर ने कहा कि नहीं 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 मुझे ये ठीक नहीं लग रहा, एक ने वोट ही नहीं किया, यानी एक जन ने अगेंस्ट वोट किया है और एक जन ने वोट ही नहीं किया है, तो ऐसे केस में माना जाएगा यूनानिमस रेजोल्यूशन नहीं पास हुआ। रीज़न, 8 लोग प्रेजेंट हैं, आठों को एक्सेप्ट करना पड़ेगा, फेवर में वोट करना पड़ेगा, तभी वो मैटर पास हो पाएगा। कुछ कुछ क्रिटिकल मैटर है जिसके लिए आपको यूनानिमस रेजोल्यूशन चाहिए बोर्ड का, तभी बोर्ड आगे company वो काम कर पाएगी।
एक भी जन अगर वोट नहीं करता है या अगेंस्ट वोट कर देता है तो फिर वो मैटर पे नहीं कर पाएगी। बहुत लिमिटेड केसेस है, बहुत ज़्यादा केसेस नहीं है, गिने चुने केसेस है लॉ में बताए गए जहाँ पर आपको ये स्पेशल ये यूनानिमस रेजोल्यूशन की रिक्वायरमेंट है। जैसे कि सेक्शन 203 सबसेक्शन 3 में बताया गया है कि यहाँ पर आपको चाहिए बोर्ड का unanimous resolution. A company may appoint or employ a person, अगर आप किसी को एमडी या मैनेजर बनाना चाहते हो और वो ऑलरेडी पहले से ही किसी company में एमडी या मैनेजर है, तो ऐसे केसेस में such appointment is made or approved by resolution passed at a meeting of board with the consent of all the director present at the meeting. यानी जितने डायरेक्टर आएँगे सबको वोट करना पड़ेगा फेवर में, एक जन ये नहीं कि वोट नहीं किया, सबको ही वोट करेंगे, फेवर में वोट करेंगे, तभी उस इंसान को हम लोग बना पाएँगे। एक ये केस मैंने आपको बताया। एक सेक्शन 186 में भी बताया गया है, when a company gives loan, अगर company लोन, गारंटी या सिक्योरिटी देता है in connection with a loan to any other body corporate or acquire by way of subscription, purchase or otherwise, the security of any other body corporate within or within the limit mentioned under the section 186 of the Company Act. यानी कम 186 बेटा, um, जो 186 है ऑफ the company act, वो डील करता है कि लोन या company जो इन्वेस्टमेंट करता है, पैसे देता है, उससे डील करता है। सो 186 में बताया गया है अगर company को इन्वेस्ट करना है, अपने पैसे लगाने, किसी को लोन देना है, गारंटी देना है, ऐसे कुछ काम करने हैं, तो ऐसे केस में company के जितने भी डायरेक्टर प्रेजेंट है, अगर सब एग्री कर जाएँगे मीटिंग में, तभी आप वो लोन, गारंटी जो बताया गया है, सिक्योरिटी जो भी बताया गया है, तब वो वाला आप काम कर पाओगे। यानी यहाँ पर भी यूनानिमस रेजोल्यूशन की बात की गई है। फिर बात आता है सेक्शन 73 जो कि डिपॉजिट से डील करता है। इसके बारे में जो यूनानिमस रेजोल्यूशन का जो कंसेप्ट है वो आपको रूल 7 सब रूल 4 में दिख जाएगा। Companies acceptance of deposit rule 2014 अगर आप देखोगे, आजकल तो मोबाइल पे ही आप company act का पूरा बुक, रूल्स का बुक्स आपको मिल जाता है, तो आप वहाँ से भी सर्च करोगे तो आपको दिख जाएगा। तो रूल में जाओगे तो रूल 7 का सब रूल 4 देखोगे तो वहाँ बताया गया है कि if a company has issued, कोई डिपॉजिट company ने दिया है and already circulate, uh, circulated circular to its member, suppose company ने कोई डिपॉजिट डिपॉजिट लिया है और सर्कुलर सब मेंबर को इशू हो गया है, अब company ट्रस्टी चेंज करना ट्रस्टी चेंज करना चाहता है, तो क्या company कर सकता है? हाँ कर सकता है, पर सारे डायरेक्टर जब प्रेजेंट हैं वो सब एग्री करेंगे, यूनानिमस कंसेंट देंगे कि ठीक है ट्रस्टी चेंज कर दो इस केस में, किसी और को बैठाना चाहते हैं हम लोग, तो अलाउड है, but unanimous resolution. If a company has issued deposit and already circulated circular to its member, then the company cannot remove the trustee without the consent of all the director present at the meeting. So meeting बुलाई जाएगी और सारे डायरेक्टर जितने प्रेजेंट होंगे सब एग्री करेंगे, वोट करेंगे और एग्री करेंगे, तभी आप उस केस में ट्रस्टी चेंज कर पाओगे। अच्छा, ये तो सब मेन चीज़ आपको बता दिया मैंने। और कुछ छोटी छोटी बातें जैसे कि resolution is proposed as a motion, a motion becomes a resolution. पहले जो मैटर होता है वो रेजोल्यूशन होता है। अच्छा, ये होता है कैसे फ्रेंड, मैं आपको बताती हूँ। होता क्या है, बोर्ड मीटिंग होती है सपोज, तो बोर्ड मीटिंग में क्या होता है, पहले से ही ड्राफ्ट किया हुआ रहता है कि एक पैटर्न होता है, लिखा जाता है कि अगर ये ये मैटर कंसिडर करना है तो उसमें उसका ड्राफ्टिंग किया जाता है, उसे जिसे हम लोग रेजोल्यूशन बोलते हैं। रेजोल्यूशन का ड्राफ्टिंग होता है कि कैसे लिखा जाता है कि ये ये मैटर कंसिडर किया जाएगा, इसमें ये हम लोग सोच रहे हैं कि अगर हो जाता है पास तो ये आदमी का जिम्मेदारी लेगा और ये करके दिखाएगा, ये काम करेगा। या लोन लेना है तो इतना हम लोग अलाउ करते हैं कि सामने वाला बंदा company से इतना लोन ले सकता है, या जो भी मैटर है वो रेजोल्यूशन में ड्राफ्ट किया जाता है फॉर्म में। तो resolution is a propose as motion, a motion become resolution. पहले जो होता है वो मोशन बोलते हैं हम लोग उसको, पास हो जाता है तब उसको बोलते हैं कि हाँ ये रेजोल्यूशन हम लोग का हो गया। A motion become a resolution only after the requisite majority. जितना भी रिक्वायर्ड मेजॉरिटी है ऑर्डिनरी या स्पेशल के लिए जो भी केसेस होता है अगर अडॉप्ट कर ले तब। A motion should be in writing and sign by the mover and put to the vote at the meeting by chairman. Generally chairman voting के लिए बोलता है कि प्लीज़ वोट करिए, ठीक है। और मैंने आपको बता दिया कि अगर कुछ डिस्कशन के दौरान कोई मैटर अगर आ जाता है, अगर वो ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन उसमें चाहिए तो तो अलाउड है, कोई दिक्कत नहीं है। पर अगर स्पेशल रेजोल्यूशन चाहिए तो उस मीटिंग में आप नहीं ले पाओगे, क्योंकि आपने पहले से डिसाइड नहीं किया था, किसी को बताया नहीं था, तो आप उस केस में क्या करोगे, आप नेक्स्ट बोर्ड मीटिंग बुला के तो वो कर सकते हो। अच्छा, एक और चीज़ क्वेश्चन आता है इसमें कि क्या मैंने जो रेजोल्यूशन लिया था उसको मैं चेंज कर सकती हूँ, थोड़ा अमेंडमेंट कर सकती हूँ, उसमें चेंजेस थोड़ा। सपोज़ मैंने इस आदमी को रिस्पॉन्सिबिलिटी दिया था, अब इसको नहीं, मैं किसी और को देना चाहती हूँ रिस्पॉन्सिबिलिटी, तो हाँ ये अलाउड है, आप रेजोल्यूशन को अमेंड कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। रेजोल्यूशन को कैंसिल कर सकते हैं क्या? ऑफकोर्स रेजोल्यूशन भी कैंसिल होता है। सपोज़ आपने इस मीटिंग में कोई रेजोल्यूशन लिया था पर बाद में आप इस, इसको कैंसिल करना चाहते हो तो नेक्स्ट मीटिंग में आप बुला के कैंसिल भी हो सकता है ये। चलिए, ये सब तो बेसिक्स मैंने क्लियर कर दिया। और कुछ दो तीन पॉइंट्स है कि ध्यान रखिएगा, नोटिस ऑफ द मीटिंग बहुत इंपॉर्टेंट होता है जब, और इनफैक्ट एजेंडा भी इंपॉर्टेंट होता है। कई बार company एक्ट में लिखा गया है कि कुछ कुछ मैटर हैं वो आप बात कर ही नहीं सकते, उस पर रेजोल्यूशन ले ही नहीं सकते अनलेस आपने एजेंडा उसका दिया हो। यानी एजेंडा क्या होता है कि हम लोग इस मीटिंग में क्या-क्या बात करने वाले हैं, क्या-क्या टॉपिक कंसिडर करने वाले हैं, वो नोटिस के साथ अटैच करके जित जो भी अगर शेयर होल्डर की मीटिंग है तो शेयर होल्डर को दे देते हैं, और अगर बोर्ड मीटिंग है तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के जो भी डायरेक्टर्स हैं उनको दे देते हैं अटैच करके, नोटिस ऑफ द मीटिंग दिया और क्या-क्या टॉपिक डिस्कस होने वाला है वो सब दिया।
As a good secretarial practice भी माना जाता है कि अच्छा है कि आप एक एजेंडा ज़रूर दो हर केस में, भले ही बोला नहीं है लॉ ने कि देना ज़रूरी है या इस मैटर पे नहीं भी दोगे चलेगा, पर गुड प्रैक्टिस ये है कि आपको देना चाहिए। और कुछ कुछ मैटर पे तो लॉ ने कंपलसरी करके रखा है कि आपको देना ही पड़ेगा, ठीक है। और एक और मैं नोटिस से रिलेटेड आपको बता दूँ कि प्रॉपर नोटिस देना बहुत ज़रूरी है। प्रॉपर नोटिस यानी जितने भी, अ, आपके डायरेक्टर हैं या जितने भी आपके शेयर होल्डर हैं, in case of share holder general meeting हो रहा है तो सारे शेयर होल्डर को नोटिस मिलना चाहिए। अगर एक को भी आप नहीं दोगे ना तो फ्रेंड जो रेजोल्यूशन लिया था ना वो कैंसिल हो जाएगा, यानी इनवैलिड हो जाएगा। तो बहुत इंपॉर्टेंट इम्प्लीकेशन होता है नोटिस का, तो ध्यान में रखिएगा नोटिस कितने दिन पहले देने हैं और प्रॉपर सबको मिल जाए। आजकल तो लोग ईमेल के थ्रू भी पास, पास ऑन कर देते हैं नोटिस, ज़रूरी नहीं आपको हैंड डिलीवरी है वैसा कुछ है, आप ईमेल में राइटअप करके भी दे सकते हो अपने शेयर होल्डर को। ईमेल भी अगर आप भेज दोगे ना तो आपका, अ, जो लाइबिलिटी है वो हो जाएगा, फुलफिल हो जाएगा कि हाँ अपने company ने फुलफिल कर दिया। अच्छा, resolution can be cancel in next meeting, ये बता दिया मैंने आपको। New resolution can be taken if not earlier O R related, यानी ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन वाला केस अगर है, अ, तब तो आप इस मीटिंग में कर लो, नहीं तो फिर आप नेक्स्ट मीटिंग में लेना पड़ेगा, बस वही है। चलिए ये सब बेसिक बेसिक हो गया, मैंने आपको बता दिया। एक चीज़, अच्छा, एक रेजोल्यूशन दिखता कैसा है, ये बहुत कंफ्यूजन होता है कि कैसा दिखता है। देखिए एक सर्टिफाइड ट्रू कॉपी है of the resolution passed by the board of director of Aditya Birla fashion and retail limited at its second meeting for the financial year 2021 held on Wednesday date by video conference. आजकल तो वीडियो कॉन्फ्रेंस से भी मीटिंग अलाउड है, सारे मैटर डिस्कस कर सकते हैं उसमें भी। अच्छा, proposal to consider fund raising for the company, ये प्रपोजल था। और जब भी कोई रेजोल्यूशन हम लोग ड्राफ्ट करते हैं ना तो उसको हमेशा स्टार्टिंग करते हैं रिजॉल्व that, जैसे कि आप देख रहे हो बोल्ड करके लिखा गया है रिजॉल्व that. उसके बाद जो भी मैटर है, सेक्शन कवर्ड है, वो सब बताते बताते हुए जाना पड़ता है। जैसे कि आप देख रहे हैं कि रिजॉल्व फर्दर that, और कुछ एडिशन बता बताते हैं तो हम लोग लिखते हैं रिजॉल्व फर्दर that, ये भी एक्स्ट्रा पॉइंट हम लोग बताना चाहते हैं ये सब। और resolve further that, resolve further that, जो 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 ऐड करना है इस पॉइंट के साथ साथ एडअप करके बनाते जाते हैं। लास्ट में certified true copy for company का नाम Geetika Anand, vice president and company secretary, और उसका नंबर, उसका सी एस का जो नंबर अलॉट होता है वो दिया हुआ है। तो इस तरह का दिखता है आपका रेजोल्यूशन। अब आप सोचोगे इतना बड़ा रेजोल्यूशन, फ्रेंड कुछ कुछ केसेस में डिपेंड केस टू केस, किसी में तो पैराग्राफ एक पैराग्राफ में ही ख़त्म हो जाता है, किसी में दो पैराग्राफ में ख़त्म हो जाते हैं, किसी में एक पेज लग जाता है बनाने में। So depend case to case, matter क्या है, क्या क्या कंसिडर करना है, तो हर केस में अलग अलग रहता है। इसमें कोई फिक्स रिजिड रूल नहीं है कितना लेंथ होना चाहिए, ये होना चाहिए।
सो I hope आपको रेजोल्यूशन समझ में आया है कि क्या होता है, कितने टाइप के होते हैं। अगर फिर भी कोई डाउट है तो कमेंट में ज़रूर लिखिएगा, मैं कोशिश करूँगी उन डाउट को क्लियर करने की। अगर आप इंटरेस्टेड है ये जानने में कि company कैसे लिस्ट होता है, लिस्टिंग की रिक्वायरमेंट क्या है, एक company अगर लिस्टिंग कराना चाहता है, या फिर अगर आप न्यूली सी एस हो या फिर आप स्टूडेंट हो, सी एस की पढ़ाई कर रहे हो और जानना चाहते हो कि ये प्रोसेस क्या है सेबी में लिस्टिंग में, ये जो रिक्वायरमेंट क्या है, क्या-क्या हमें कंप्लायंस करनी पड़ती है, कैसे लिस्टिंग के लिए जाना पड़ता है, क्या है ये सारी चीज़ें। सो इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और आने वाले वीडियो में हम लोग यही सब मैटर डिस्कस करेंगे। Bye bye.